स्वागत है आप सभी का आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में। और आज इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं number system का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपका SSC CGL में पूछा जा चुका है, ठीक है। और इस टाइप का क्वेश्चन आपको हर competitive exam में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग क्या करिएगा, पहले खुद से सॉल्व करने का कोशिश करिए, क्वेश्चन देखने के बाद पहले खुद से सॉल्व करने का कोशिश करिए, उसके बाद देखिए मैंने कैसे बताया। बहुत ही सिंपल तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे और अगर इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आया तो उसको चुटकियों में सॉल्व करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन क्या है आप अपने स्क्रीन पे, ठीक है। बोल रहा है question, one fourth of a tank holds 135 litre of water, ठीक है। एक टैंक है, ये एक टैंक है, <clears throat> ये टैंक है, ये क्या है, वन बाई फोर्थ हिस्सा, इस टैंक का वन बाई फोर्थ हिस्सा कितने लीटर से भरा हुआ है, 135 लीटर से भरा हुआ है, 135 लीटर ऑफ वाटर से भरा हुआ है, ठीक है। What part of the tank is full if it contains 180 litre of water. ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा, क्या बोला है, what part of the tank is full if it contains 180 litre of water. अगर इस टैंक में 180 लीटर पानी भरा हुआ है, ठीक है, अगर 180 लीटर पानी भरा हुआ है तो कितना हिस्सा टैंक का भरा होगा, ठीक है, कितना हिस्सा टैंक का भरा होगा, कितना पार्ट, कितना पार्ट भरा होगा, ठीक है। What part of the tank is full if it contains 180 litre of water, ठीक है, अगर 180 लीटर ऑफ वाटर उसमें भरा हुआ है तो वो टैंक का कितना पार्ट भरा हुआ है, ये क्वेश्चन में पूछ रहा है, ठीक है। तो चलिए सिंपल हम क्या करते हैं, यहां पे हमें बोला गया है वन फोर्थ जो पार्ट है वो 135 लीटर से भरा हुआ है, वन फोर्थ यानी कि फोर, मान लीजिए ये जो टैंक है ये टोटल फोर पार्ट्स में बटा हुआ है, ठीक है, फोर पार्ट्स में बटा हुआ है, उसमें से जो एक हिस्सा है वो 135 लीटर है, ठीक है। ये वाला जो पकड़ लीजिए, ये वाला जो पार्ट है ये कितना है, ये बोला गया है 135 लीटर से भरा हुआ है, ठीक है। वन बाई फोर्थ में मतलब जो टोटल फोर है उसमें से वन, 135 लीटर भरा हुआ है, एक पार्ट जो है 135 लीटर भरा हुआ है। तो यहाँ पे टोटल चार पार्ट है, तो टोटल चार पार्ट कितना में भरा होगा, 540 लीटर। तो यानी कि यहां से हमें क्या मिल गया, total capacity of the tank, ठीक है, total capacity of the tank हमें मिल गया कितना है, 540 लीटर। अब क्वेश्चन में क्या पूछा है, what part of the tank is full if it contains 180 litre of water. अगर 180 लीटर वाटर भरा हुआ है तो टैंक का कितना पार्ट होगा, ठीक है, कितना पार्ट भरा हुआ है 180 लीटर मतलब। तो देखिए सिंपल आपको क्या करना है, यहां पे total capacity of the tank 540 litre, कितना भरा होना चाहिए, 180 लीटर। काटिए, वन थ्री, तो यहाँ पे वन बाई थ्री हमारा होगा। तो यानी कि अगर टैंक में 180 लीटर पानी भर दिया जाए तो one by third part tank का फुल हो जाएगा। तो यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपल है क्वेश्चन, आपको जस्ट क्या करना है, टैंक का वन बाई फोर दिया हुआ था, वन थर्टी फाइव लीटर भरा हुआ था, तो यानी कि हमने फिर उसके बाद total capacity of the tank निकाल लिया, फिर जो total capacity of the tank है उसको नीचे रखा, फिर ऊपर में जितना बोला गया था उसको ऊपर रखें, फिर काट करेंगे तो आपका आंसर वन बाई थर्ड आ जाएगा। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन को ऐसे ही सॉल्व करना है। तो मैं ऐसा करता हूं आपको कोई भी डाउट नहीं होगा इस क्वेश्चन में, अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में जरूर पूछिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ट्रिक के साथ।